हेलो मुझे पैचाना मेरा नाम है छोड़ो या रहने देते हैं तो अभी रात के दो बज रहे हैं कल मेरा एक्जाम है और हां मैं बेटके वीडियो बना रहा हूं तो यार वनपीस चैप्टर 1043 में कुछ ऐसा ड्रॉप हुआ है जो यार मेरे बॉड़ी में पूरा एक्साइट वीडियो में मेरा मतलब इस चैनल में चैप्टर वीउस वैसे तो नहीं होता है पर यह वाला चैप्टर कुछ स्पेसल है तो लेट्स डाइव इंटो इस ब्यूटिफल चैप्टर सबसे पहले तो मुझे इस चैप्टर के स्पाउलर्स पहले ही मिल चुके थे हाला कि मैं दिन बात थोड़ा अलग था हाल फिलाल में वनपीस ने मुझे काफ़ी डिसपॉइंट किया है क्योंकि एवरी चैप्टर इस काइंड ओफ बोरिंग आई मीन लिटरली बोरिंग और मैं इसके बारे में वैसे तो डिसकॉर्ड में बात ही कर रहा था और किसी ने मुझे स्प अगर तुम्हाओ वनपीस के चैप्टर काफी सिमिलर तो होते हैं हर बार की तरह इसमें भी वही सेम चीज हुई थी जो कि हर चैप्टर में होते आ रही है बट क्योंकि इस चैप्टर में कुछ बहुत मेजर चीज ड्रॉप हुआ है So I guess that was the reason खेर यह चीज obviously predicted थी कि लूफी ही joy boy है But not because of bad writing But क्योंकि Oda यह खोद चाहते थे अगर तुम पीछे मुड़ कर देखो तो काफी टाइम पहले से ही यह चीज फोर सैडोविंग होते आ रही है And you know what, what really blown up my mind, the presentation क्योंकि हाँ spoilers के चलते मुझे पहले से ही मालूम था कि इस chapter में क्या होने वाला है पर जिस तरीके से इसको हमारे सामने रखा गया That was really something I mean chapter के सुरुवात में हर बार की तरह वही situation समझा गया काईडो का next move But the moment when Zunisa said joy boy is right there बड़े हाथी ने काफी मज़े दिला हैं इस chapter में मेरे डिस्कॉर्ड के दोस्तों को पता है कि मैं यहाँ पे क्या बोल रहा हूँ खेर अगले पैनल में हमें लूफी का dead body दिखाया जाता है और मैं अपना सर अपने phone में डाल चुका होता हूँ इसको पढ़ने के लिए literally starting gun activate करके मैं पढ़ रहा था and next panel में लूफी का एक हाथ होता है next panel में लूफी के body से कुछ निकल रहा होता है या फिर लूफी का body पिगल रहा होता है और लूफी हस्त रहा होता है और यार जो goose bumps आया था ना इस पैनल पर भाई वह मैं बता नहीं सकता और यार यह chapter यहीं खत्म हो जाता है ऐसे moment पर यार और अब next chapter भाई ब्रेक पर है मुझे अभी याद आया this video is sponsored by 9tales.com यह एक ऐसा site है जहां पर तुम एनिमे के merchandise खरीद सकते हो personally इसका जो site user interface था वह मुझे काफी पसंद आया क्योंकि यहां पर सारे के सारे जो मेरे favorite characters थे जो मेरे favorite anime merch थे वह यहां पर है और यह जो aot वाला जो hoodie था यह मुझे बहुत पसंद आया क्योंकि यार इसको मैंने लगातार दो महीने यूज किया हूँ और अभी तक इसके quality एक number है इसका नहीं रंग छूटा और नहीं इसका कोई सिलाई भी निकला सबसे बड़िया बात थे इन लोगों की delivery यह जो मैंने hoodie मंगाया है यह दो दिन में ही पहुँच चुका था so yeah I was quite impressed जाके जरूर इस site को देखो link is in the description अब मैं यहां पर यह चीज़ explain करी नहीं सकता कि मैं यहां पर कैसा feel कर रहा था अब यार मेरी तो यहां पर imagination सुरूकी नहीं रही थी सबसे फिले तो मैं instantly यही सोच रहा था कि one piece पहले क्या था और अब क्या है लेकिन क्या लूफी actually मर गया था वेल सायच से पर आगे क्या होने वाला है क्या यह लूफी की devil fruit awakening है या फिर कुछ और at this point कुछ भी हो सकता है यादे काईडो ने ये कहा था पिछले चाप्टर में कि लूफी की जो normal rubber powers है या उससे काफ़ी different है basically काईडो ने बस यही कहा था कि rubber इस तरह से react नहीं करता है और यार वा बंदा याद है जिससे लूफी fight कर रहा था हाँ यार मुझे उसका नाम तो याद नहीं आ रहा है पर उसने ये reveal किया था कि लूफी का devil fruit के पीछे वह भी पड़ा था and काफी time पहले Sanks ने वह devil fruit एक marine ship से चुरा लिया था so या वानो में यह चिस काफी time पहले सही point out की जा रही है कि लूफी का devil fruit is something more special और जिस तरह से law orchid का devil fruit awaken हो चुका है हो सकता है लूफी का devil fruit awaken हो चुका हो लेकिन क्या यह भी हो सकता है कि यह power कुछ और हो यह कुछ और power है भाई और यार लूफी क्या actual में मर गया था बहुत कुछ है भाई अब जो कि center of attraction बन चुकी है और सायद से यही वो चीज है जिसके बारे में Sanx 5 elder star से बात करने गया था यानि कि Sanx जिस specific pilot के बारे में बात कर रहा था वो और कोई नहीं बलकि लूफी हो सकता है क्योंकि यहाँ पे हो सकता है कि Sanx ऐसा कुछ point out किया हो जो कि actual में इस चीज के बारे में पता लगा सकता है कि गुमुगुमुनुमी joy boy से related है या नहीं तो यार देखो अब ऐसा time है कि यार हम अब बस chapters के आने का वेटी कर सकते हैं और यह prediction छोड़कर story enjoy कर सकते हैं मुझे तो यार यह epic transformation देखना है यार जो लूफी अभी करने वाला है और वो अब तक का best entry कैसा होगा वो यार क्या काईडो कुछ भयंकर सा attack करने वाला होगा लूफी के crewmates के उपर और तभी लूफी अचानक से entry मारता है इदम epic style में और वो attack को deflect या फिर ऐसे block कर देता है एक हाथ से और काईडो से कहे the real fight starts now वाय यार imagination लेकिन जो चीज मैं नहीं चाहता हूँ वो हो और वो हो सकता है actually मैं क्यूंकि उस पर focus किया जा रहा है वो है momonosi का जाके मर मुरा जाना क्यूंकि यार Yamato भी उसको कह रही थी कि जाके थोड़ा लड़ ले डरपोक समुराय एंड momonosi के एक र्येक्चन देखके तो यही लग रहा है कि वो पही थोड़ा जाके थोड़ा लड़ेगा और one piece की जिस तरीकी स्टोरी होती है उसको देखकर भी यही लग रहा है कि हाँ, मोमनोस के हो सकता है, थोड़े देर के लिए हो सकता है काईडो को छूचा दे, लेकिन हम सब को पता है, वो नहीं कुछ कर पाएगा, एंड वहाँ पे बीच में लूफी आएगा, एंड हो सकता है, वो कहें कि हाँ, लीब दरेस्ट नेकी है कि तुम्हारा मोमनोस के involved है यहाँ पर, और वह काफी annoying है, मोमनोस के मुझे बिलकुल भी नहीं पसंद, खेर छोड़ो कि इसके ही बारे में बात कर रहे हैं, और अपना mood खराब कर रहे हैं, फोकस करते हैं नए transformation में, क्या वो लूफी का gear 5 होने वाला है, या फिर devil fruit awakening या फिर सीधा joy boy ही लूफी के आत्मा में घुज गया है, ऐसा कुछ, comment section में बताओ कि तुम क्या सोचते हो कि लूफी के साथ क्या हो रहा है, और ह्यार मुझे जितनी गालिया देना है दो, लेकिन एक चीज़ जरू करना कि मुझे यार next exam के लिए good luck कहा देना, क्योंकि मु कालनों के चितरा, और हां thank you for 4K subscribers, भाई यार तुम लोग कितने पके वाले दोस्तों यार मेरे, मैं पूरा टाइम में दो महिने तक अपलोड नहीं किया, और जो support दिखाया तुम लोगोंने, ओ भाई, तुम लोग यार मेरा बन कर रहा है कि यही पट, मैं कह रहा था कि मिलत है नेक्स्ट वीडियो में, एक्जाम के बाद, see you on the next video.